हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस लेक्चर में, जिसमें हम आप देखने वाले हैं कि वृत्त की परिधि एवं क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं। तो इसको बोलते हैं इंग्लिश में circumference of circle and area of circle. तो हम स्टार्ट करते हैं वृत्त की परिधि से। तो लिखते हैं यहाँ पे वृत्त की परिधि। वृत्त की परिधि को इंग्लिश में बोलते हैं circumference ऑफ ए Circle. किसी वृत्त के लिए परिधि कैसे निकालें? तो हम सबसे पहले मानते हैं कि हमारे पास कोई वृत्त है, जैसा कि हमारे पास ये कोई वृत्त है, ये वृत्त है जिसके लिए ये ओ पे इसका केंद्र है, सेंटर है, ये है केंद्र। और मान लेते हैं वृत्त की परिधि पे यहाँ पे नीचे की तरफ कोई एक बिंदु P है, तो O से P को मिलाने वाली रेखा की लंबाई को हम कहेंगे त्रिज्या। तो OP हो जाएगा हमारे पास त्रिज्या, OP इक्वल्स टू त्रिज्या, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं रेडियस। ये हमारे पास होगी रेडियस। अब हम इसको समझते हैं कि वृत्त की परिधि कैसे निकलेगी। तो मान लेते हैं ये कोई एक वृत्त है जो कि समतल पे रखा हुआ है, एक प्लेन पे रखा हुआ है। तो जैसे ही ये वृत्त रोटेट करना स्टार्ट करेगा, ये घूमना स्टार्ट करेगा, तो इस P बिंदु की अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग पोजीशन आएगी। तो मान लेते हैं ये कुछ घूम के ऐसे आ गया होगा, उसके बाद में अगली बार ये ऐसे आ गया होगा, नेक्स्ट कुछ ऐसा आ गया होगा। तो जब ये बिंदु P घूमेगा इसके साथ साथ, तो जब वे वृत्त घूमना स्टार्ट करेगा तो ये बिंदु P भी इसके साथ घूमना स्टार्ट करेगा। मान लेते हैं ये पहले यहाँ कहीं आ गया होगा, P बिंदु यहाँ आ गया था, फिर अगली बारी जब ये घूम के आया तो यहाँ कहीं आ गया होगा, और उसके अगली बार ये वापस नीचे आ गया। तो एक चक्कर उसको बोलेंगे या वृत्त की परिधि उसको बोलेंगे जब P बिंदु अपनी स्टार्ट वाली पोजीशन से, स्टार्ट वाली स्थिति से अंतिम स्थिति भी समान हो जाए। तो वृत्त की परिधि उसको बोलेंगे जब बिंदु P वापस से इसको ग्राउंड को टच करने लग जाए। तो यहाँ पे P बिंदु पहले यहाँ पे था, वापस से ये यहीं पे आ गया, तो ये पूरी जो P से P की लंबाई होगी, ये दोनों लंबाई होगी, ये हमारे पास आएगी circumference के बराबर, ये आएगी परिधि के बराबर। यहाँ लिख देते हैं ये परिधि के बराबर है, इंग्लिश में circumference.
यहाँ तक। तो circumference जो होती है, परिधि होती है, इसको हम सी से लिखते हैं, परिधि या फिर circumference सी बराबर ये होती है टू पाई और R, two pi R. R जहाँ पे त्रिज्या है, आर जहाँ पे त्रिज्या की लंबाई है तो परिधि हो जाएगी टू पाई आर. अब यहाँ से हम ये भी लिख सकते हैं सी बराबर पाई इंटू टू आर, और आप सब जानते हो अच्छे से टू आर मतलब कि रेडियस का दुगना जो होता है, त्रिज्या का दोगुना व्यास के बराबर होता है। तो यहाँ से ये भी कह सकते हैं सी बराबर हो सकता है पाई इंटू डी, डायमीटर व्यास के बराबर, तो टू इंटू, तो परिधि बराबर हो जाएगा पाई मल्टीप्लाई बाई व्यास। तो यहाँ से परिधि का हमारे पास फॉर्मूला आया C equals to two pi R. तो स्टूडेंट्स अब हम देखते हैं वृत्त का क्षेत्रफल, इंग्लिश में इसको कहते हैं area of circle. वृत्त का क्षेत्रफल चाहिए हमको, तो सबसे पहले वृत्त ही बनाते हैं, ये बना देते हैं हम एक वृत्त, हमारे पास ये आ गया एक वृत्त, जिसके लिए मान लेते हैं यहाँ ओ पे ही इसका केंद्र है और ओ से परिधि तक की लंबाई ये हो जाएगी त्रिज्या, ये आर के बराबर है, ये है त्रिज्या, जहाँ आर बराबर है त्रिज्या, या फिर इंग्लिश में बोलेंगे इसको रेडियस। ये रेडियस आ गई है। तो इस वृत्त के लिए क्षेत्रफल जो होगा, क्षेत्रफल होगा ये पूरा का पूरा ये नाप, ये वाला है, ये जो हिस्सा होगा इसको बोलेंगे हम क्षेत्रफल। तो area of circle या फिर area हो जाएगा क्षेत्रफल area ए बराबर आएगा पाई और आर स्क्वायर, ए बराबर आएगा पाई आर स्क्वायर। तो area बराबर पाई आर स्क्वायर आया हमारे पास, तो जहाँ पे पाई बराबर है बाईस बटे सात, ट्वेंटी टू बाई सेवन या फिर थ्री पॉइंट वन फोर। यहाँ से हम ये भी कह सकते हैं कि पाई बराबर आएगा ए अपॉन आर स्क्वायर।
तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं संकेंद्रीय वृत्तों से परिबद्ध क्षेत्रफल, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं area enclosed by concentric circles. तो स्टार्ट करते हैं। concentric circles या संकेंद्रीय वृत्तों का मतलब है कि वृत्त, ऐसे वृत्त जिनके लिए केंद्र एक ही हो और त्रिज्याएं अलग-अलग हो। तो मान लेते हैं यहाँ पे हमारे पास ये कोई केंद्र ओ है और इसके लिए त्रिज्या ले लेते हैं। पहले हम एक वृत्त बनाते हैं, यह हमारे पास एक वृत्त है जिसके लिए मान लेते हैं ये त्रिज्या आर वन है, स्मॉल आर बोल दिया। एक और वृत्त बनाते हैं इसके बाहर की तरफ, मान लेते हैं इसके लिए त्रिज्या है आर टू। ये जो ब्लैक वाला Circle है, वृत्त है, इसके लिए त्रिज्या आर वन है और ब्लू वाले के लिए आर टू है। तो हमको फाइंड आउट करना है, हमको ज्ञात करना है क्या कि इनके बीच का जो ये क्षेत्रफल है, जिसको अभी मैं ये लाइन खींच रहा हूँ, इसका पूरे का area क्या आएगा, पूरे का क्षेत्रफल क्या आएगा। तो जैसा कि हमको ब्लू वाले Circle और ब्लैक वाले Circle के बीच वाला area निकालना है, तो हम क्या मान सकते हैं कि ये ब्लू वाले Circle के अंदर, ये नीले वाले Circle के अंदर से ये काले वाला Circle जो है, ब्लैक वाला Circle, ये निकाल लिया गया है। तो बचा हुआ area, ये वाला area निकालना है हमको कितना होगा। तो ये area ऐसे कह सकते हैं कि बड़े Circle में से छोटे Circle को अगर माइनस कर दे area, तो हमारे पास आ जाएगा बचे हुए Circle का area. तो हम यहाँ पे कह सकते हैं area एनक्लोज्ड या परिबद्ध क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा बाहर वाला बड़ा वाला जो वृत्त है, जो कि नीला वाला वृत्त है जिसके लिए त्रिज्या आर टू है, तो इसका area ये हो जाएगा pi R two square minus, minus करना है अंदर वाला Circle जो है, काला वाला Circle है, इसका area, तो ये तो इस बड़े वाले Circle में से माइनस करना है छोटे वाले Circle, काले वाले Circle जिसकी त्रिज्या आर वन है, इसका area, तो ये हमारे पास आ जाएगा पाई आर वन स्क्वायर। तो यहाँ से इन दोनों में से हम पाई कॉमन ले सकते हैं। तो पाई जब हम कॉमन लेंगे तो पाई बाहर आएगा और ये बचेगा R two square minus R one square. तो यहाँ से हमारे पास ये आया है pi R two square minus R one square, जो कि A square minus B square वाला रूप है। तो बीजगणित में A square minus B square को लिखते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं pi R two plus R one और यहाँ पे लिखेंगे R two minus R one. तो हमारे पास क्षेत्रफल आ गया है pi R two plus R one और R two minus R one. तो ये ऐसे याद रखो या फिर याद रखो pi R two square minus R one square.
तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम ज्ञात करेंगे एक पहिए द्वारा तय की गई दूरी। जब पहिया कोई, जब कोई पहिया सड़क पे चलता है तो वो एन चक्करों में कितनी दूरी तय कर लेगा, ये पता करना है। और तो जैसा कि हम जानते हैं, परिधि में हमने देखा था कि जब कोई भी बिंदु वापस अपनी स्थिति पे आ जाता है, मान लेते हैं यहाँ पे कोई पी बिंदु है और वापस से घूम के नीचे आ जाएगा, तो इस वाली दूरी को हम बोलेंगे परिधि के बराबर। कह सकते हैं कि एक चक्कर जैसे ही पूरा हो जाएगा तो एक बार परिधि के बराबर दूरी तय करेगा। तो पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी होती है परिधि के बराबर। तो अगर ये एन बार घूम जाता है, मान लेते हैं एन चक्करों की संख्या एन है, तो एन चक्करों में तय की गई दूरी होगी एन गुणा परिधि। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि कोई भी साइकिल का पहिया है या फिर बाइक का पहिया है, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि पहिए द्वारा तय की गई दूरी, तय की गई दूरी बराबर होगी चक्करों की संख्या गुणा परिधि। चक्करों की संख्या और परिधि को गुणा कर देंगे तो कुल तय की गई दूरी की लंबाई पता चल जाएगी। तो मान लेते हैं चक्करों की संख्या n है, तो यहाँ पे लिखते हैं n गुणा और परिधि को हम जानते हैं ये होती है टू पाई आर, तो टू पाई आर. तो अतः कुल तय की गई दूरी बराबर हो जाएगी n गुणा टू पाई आर. तो यहाँ से अगर हम ये पता करना चाहें कि कुल चक्करों की संख्या कितनी होगी, तो यह आ सकता है चक्करों की संख्या n निकालना है तो तय की गई दूरी में भाग दे देंगे हम परिधि से टू पाई आर से चक्करों की संख्या आ जाएगी। तो यहाँ लिखते हैं चक्करों की संख्या, चक्करों की संख्या बराबर आएगा तय की गई दूरी डिवाइडेड बाई परिधि। मान लेते हैं तय की गई दूरी x है, तो x में हम भाग दे देंगे परिधि जो कि टू पाई आर है इससे, तो हमारे पास कुल चक्करों की संख्या आ जाएगी। तो यहाँ से किसी भी पहिए द्वारा तय की गई दूरी निकालना हो तो n into two pi r करना है, जहाँ n बराबर चक्करों की संख्या है, और चक्करों की संख्या निकालना हो तो तय की गई दूरी में भाग दे देना है परिधि से, तो ये आ जाएगा। तय की गई दूरी हमने मान लिया x है, तो x बटे टू पाई आर बराबर आ जाएगा हमारे पास चक्करों की संख्या।